आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और आप सभी लोगों को सबसे बड़ी अपडेट दे दूं कि अभी क्या है कि site जो है आपके प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रहे हैं और जो बच्चे दोपहर के पहले जो है जो भी अपने डाउनलोड कर लिए थे अलॉटमेंट लेटर, जिनको इंटीमेशन लेटर के ऑप्शन पर क्लिक करके डाउनलोड करना था, तो उन लोगों को जो है मालूम चल गया है कि कौन सा कॉलेज आपको मिला है। तो आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप लोग जो है जल्दीबाजी नहीं करेंगे। अभी जो है बहुत सारी समस्या जो है देखने को मिल रहा है, अभी हम उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले उस बच्चों की बात कर ले जिन बच्चों ने अभी तक जो है अपना इंटीमेशन लेटर नहीं देखा है। तो मैं आपको बता दूं कि site इशू की वजह से जो है अभी जो है site में दिक्कत आ रही है, जिसकी वजह से जो है वहां का इंटीमेशन ऑप्शन जो है दोपहर के बाद से गायब हो गया है। और एक जो बड़ा Problem देखने को मिल रहा है वो आप सभी लोगों के द्वारा ही देखने को मिल रहा है कि नंबर का जो है हेर फेर हुआ है, या जो कॉलेज जो College Allot हुआ है उसमें हेर फेर हुआ है बोर्ड की तरफ से। अब हेर फेर कहने का मतलब है कि जिन विद्यार्थियों को ज़्यादा नंबर आया है उनको क्या हुआ है कि कॉलेज मिला ही नहीं है। और ऐसा मैं अपने अनुसार से नहीं बोल रहा हूँ, आप ही लोगों के द्वारा जो है मुझे कॉल मैसेज किया गया है और बहुत सारे बच्चे ने मुझे कॉल किया और अपनी परेशानी को बताया है, जिसमें यह बात कही है कि मेरे दोस्त का नंबर जो है मुझसे कम है, हम दोनों ने एक ही शिफ्ट में एग्जाम दिया और उसका कॉलेज जो है अलॉट हो गया और मेरा College Allot नहीं हुआ है। मैं आपको बता दूं कि ऐसा केस जो है बहुत बच्चों को देखने को मिल रहा है। और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के नीचे आप लोग जरूर कमेंट करेंगे क्या यह बात सत्य है कि गलत है, क्योंकि ये आप सभी लोगों के द्वारा बोला गया है और आप सभी लोगों ने मुझे कॉल किया है, मैसेज किया है, तो ही मैं इसके ऊपर बात कर रहा हूं। और ये बात जो है सरासर जो है सत्य है, क्योंकि ऐसा हुआ है कि जिन बच्चों का ज़्यादा नंबर है उनको College Allot नहीं हुआ है और जिनका कम नंबर है वो जो है उनका अलॉट हो गया है। मान सकते हैं कि कॉलेज जो उनको अलॉट हुआ है वो हार्ड शिफ्ट हो सकते हैं या नंबर एनालिसिस कर सकते हैं, उसके अनुसार हो सकता है, लेकिन इतना भी तो नहीं हो सकता है ना। एक मैं आपको बता दूं, एक बच्चे का जो है 120 नंबर है उनको College Allot हो गया है और एक बच्चे का एक नंबर है उनका कॉलेज जो है अलॉट नहीं हुआ है। दोनों बीसी कैटेगरी से ही आते हैं, लेकिन किस कारणवश जो उनका College Allot हुआ और इनका College Allot नहीं हुआ, मैं उनका नाम तो नहीं मुझे मालूम, लेकिन उन्होंने मुझे फ़ोन किया था और काफ़ी वो निराश थे। मैं मैं, मैं समझ सकता हूँ आपकी Problem को। ऐसी जो गड़बड़ी हुई है वो बोर्ड की तरफ से हुई है, लेकिन अभी एक बात आ रही है सामने कि अब जो है आपका अलॉटमेंट लेटर जो है चेंज होगा। तो इस तरह जो है मतलब अभी जो है बोर्ड की तरफ से कोई नोटिस जो है जारी नहीं हुआ है, लेकिन जो आपका इंटीमेशन लेटर का ऑप्शन था वो जो है दोपहर के बाद शो नहीं कर रहा है। तो आशंका ऐसी की जा रही है कि अब जो है फिर से आपके एक नया अलॉटमेंट लेटर आ सकते हैं, लेकिन अभी तक जो है कोई नोटिस नहीं आई है। जैसे कोई भी नोटिस आएगी आपको बताए जाएंगे। आप सभी लोग अभी परेशान नहीं हो, पैनिक नहीं हो, और जो भी कल एडमिशन लेना चाह रहे हैं ना वो अभी एडमिशन नहीं ले, और आपको जल्दीबाजी नहीं करना है। मेल भी आपका चेंज भी नहीं होता है तो भी आपको जल्दीबाजी नहीं करना है। साफ तौर पर आप देखेंगे इंटीमेशन लेटर में आपको सारी डिटेल सारी चीज बताई गई है कि आपको जो है पहले दिन या आपको कभी भी मौका मिले तो आप जो है कॉलेज में जाएं, कॉलेज में पता करें कि क्या क्या प्रक्रिया है, कैसे क्या लग रहा है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लग रहा है, सारी प्रक्रिया उसमें लिखी गई है, स्लाइडअप की बात भी लिखी गई है। लेकिन जो मेन मुद्दा यह है कि कटअप लिस्ट जो है आप सभी लोगों को मैंने बताया है कैसे डाउनलोड करना है, मैंने दिखाया भी है कि साइंस का अलग है, आपके आर्ट्स के अलग है, कैटेगरी वाइज जो किया गया है, जो आरक्षित सीट है उसको भी अलग अलग कैटेगरी में बांटा गया है, अलग अलग जो है उनका कटअप निकाला गया है। आर्ट्स का कटअप कम है, साइंस का कटअप ज़्यादा है, और कहीं कहीं क्या है कि आर्ट्स का कटअप जो है ज़्यादा है, साइंस का कम है, उस सीट के ऊपर है वो वहाँ का जो आपके कॉलेज है उसके ऊपर है, तो ऐसा देखने को मिला है। लेकिन दिक्कत यह है कि एक बच्चे का दो सौ सात नंबर आता है और उसको कोई भी College Allot नहीं होता है, जबकि वह कटअप देखा जाता है तो बहुत सारे कॉलेज का एक सौ नब्बे, एक सौ संतानवे, एक सौ साठ भी कटअप गया है। तो आखिर उस बच्चे का एडमिशन उस कॉलेज में क्यों नहीं हुआ, यह बड़ा सवाल जो है बोर्ड के बोर्ड के ऊपर दागता है। यह बड़ा सवाल जो है मेरा भी सवाल है बोर्ड से कि आखिर उस बच्चे का मेरिट में नाम क्यों नहीं आया, जिन बच्चों का दो सौ सात नंबर है फिर भी उसे कोई कॉलेज नहीं मिला। बच्चा ने कॉलेज चुना है, मैं मानता हूं कि कुछ गलतियां बच्चों की तरफ से हुई है, उन्होंने क्या किया है कि कॉलेज जो है दस बारह चुना है, उन्हें तीस कॉलेज चुनना चाहिए। तो क्या है कि दस कॉलेज का जो कटअप उन्होंने निकाला है तो वो कटअप जो है उनके नंबर से ज्यादा हो गया है, तो मान सकते हैं। लेकिन बाकी कॉलेज का कटअप तो कम है ना, जिन बच्चों का कॉलेज चुना गया है तीस का तीस, उनका भी ऐसा देखने को मिला है। कुछ बच्चे ने गलती किया है कि केवल पांच कॉलेज चुना है, तो अगर पांच कॉलेज का कटअप जो है ज्यादा जाएगा तो उनका तो नाम नहीं आएगा, ये तो लाजमी है। लेकिन जिन बच्चों ने तीस कॉलेज चुन लिया है तो उनका आखिर क्यों नहीं आ रहा है, यह बड़ा सवाल है। और ये मैं आपको बता दूं कि कटअप के अनुसार जो है आपको जो है आवंटित जो है नहीं हुआ है और ऐसी गड़बड़ी देखने को मिला है। अब जो है बहुत सारे बच्चे कॉल कर रहे हैं मुझे, मैं बता दूं सुबह से अभी तक जो है पाँच सौ से ऊपर बच्चे ने कॉल किया है और आप सभी लोग जानते होंगे, आप सभी लोगों ने किया भी होगा कॉल। मैं सभी की कॉल रिसीव भी कर रहा हूँ, कुछ बच्चों का छूट जा रहा है उनसे माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि इतने सारे वर्क होते हैं और बहुत सारे लोग कॉल करते हैं तो सबका हैंडल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन जो भी कॉल आए हैं, कुछ बच्चों का सिलेक्शन के लिए आया है, कुछ बच्चों को Problem आया है, कुछ बच्चों को डॉक्यूमेंट को लेकर या कुछ बच्चों को नंबर को लेकर, जो कि मेरा नंबर इतना है, मेरे दोस्त का नंबर कम है, फिर भी उनका एडमिशन हो गया है, उनका College Allot हो गया, ये जो चीज़ें हैं देखने को मिला है। अब जो बात आ रही है कि अब जो है आपका अलॉटमेंट लेटर फिर से आएगा, तो इसके ऊपर जो है अभी कोई सूचना जो है बोर्ड की तरफ से जारी नहीं हुआ है, तो आप सभी लोग पैनिक नहीं हो, घबराए नहीं। जैसे जो भी सूचना जारी होगी वैसे आपको जो है बताया जाएगा। तब तक आप धैर्य बनाकर रहें और रात में मैं भी site वर्क करेंगे तो आप लोग टेंशन नहीं ले। नाइट के समय में अभी तो भी अभी भी मैंने site ओपन किया है, मेरे टीम मेंबर लगे हुए हैं, तो वो भी, भी नहीं खोल रहा है। मैं आपको बता दूं, आप लोग तो फोन पर कर रहे होंगे या लैपटॉप पर, टैब पर, सारे कुछ पर ओपन किया जा रहा है, तीन चार सिस्टम पर किया जा रहा है, लेकिन अभी जो है वर्क नहीं हो पा रहा है। तो आप सभी लोगों से अनुरोध है कि कृपया पैनिक ना हो। और ये जो Problem है कि जिन बच्चों का ज़्यादा नंबर है उनका कम, मतलब कम नंबर वाले का अलॉट हो गया है, ज़्यादा वाला का अलॉट नहीं हुआ है, यह जो है सबसे बड़ा Problem है जो कि बोर्ड की तरफ से गड़बड़ी हुई है। ये तो मैं भी मानता हूं भाई, ऐसे कैसे हो गया। मान ले कि मेरा नंबर तीन सौ है, किसी बच्चे का दो नब्बे नंबर या दो सौ दस है तो उनका College Allot हो गया, मेरा नहीं हुआ। हम मानते हैं नॉर्मलाइजेशन या शिफ्ट हार्ड होगा तो उनका कटअप कम गया होगा, लेकिन इतना भी तो नहीं कम होगा ना कि जितना पचास नंबर का फर्क हो, साठ नंबर का फर्क होगा, ऐसा देखने को मिला है। और आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए क्या ये बात सत्य है कि गलत है। मैं आपको बता दूं, ये मैं अपने अनुसार से नहीं बोल रहा हूं, बच्चों के द्वारा जो भेजे गए मैसेज है, जो कॉल है, उनके अनुसार बोल रहा हूं। तो अभी जो है बोर्ड की तरफ से कोई भी जो है सूचना नहीं आई है। ऐसे इंटीमेशन जो लेटर का ऑप्शन था वो गायब हो चुका है। मे बी बोर्ड कुछ सुधार करे और जो भी सूचना होगी वो देगी रात तक, वो कल आपको जो है बताया जाएगा। ये रात में ही मैं बता दूंगा, जब सूचना आएगी उस समय ही बता दूंगा, क्योंकि मैं सुबह से लगा हूं आप सभी लोगों के लिए। और आप सभी लोग घबराए नहीं, पैनिक नहीं हो, सारी चीजें बताई जाएगी। और आप सभी लोगों से अनुरोध भी है कि आपको है जल्दीबाजी में एडमिशन नहीं लेना है, और प्राइवेट कॉलेज वाले का भी अनुरोध है कि जल्दीबाजी में आपको एडमिशन नहीं लेना है। आपके एडमिशन के लिए चार या पांच दिन दिए गए हैं, आपको वो ध्यानपूर्वक सारी चीजों को पढ़ना है। और जब प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन भी लेना होगा तो आप प्रक्रिया जो फी स्ट्रक्चर का है उससे सारी संपूर्ण हो जाएंगे तो ही लेंगे। ऐसा नहीं कि गए ले लिए। डेढ़ लाख मैंने बात किया है, कॉल पर बात किया है मैंने, डेढ़ लाख, एक लाख चालीस हजार, एक लाख तीस हजार फी बता रहे हैं, बहुत ज्यादा है। इसके ऊपर भी जो है कार्रवाई की जाएगी, इसके ऊपर भी जो है बोर्ड को मैसेज भेजा गया है ताकि कदम उठाया जाए, लोगों को कम, मतलब लोगों को कम फीस लिया जाए, राहत मिले। तो ये सारी बातों है। और जो आपके कटअप और जो आपका अलॉटमेंट लेटर है इसमें जो है गड़बड़ी हुई है, मैं भी मानता हूं, क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चों को जो है क्या हुआ है कि जिनका नंबर ज्यादा है उनको कॉलेज नहीं मिला है और जिनका कम है उनको कॉलेज मिल गया है। मानता हूं नॉर्मलाइजेशन और शिफ्ट हार्ड होंगे तो इतना भी तो कटअप नहीं जाएगा ना, इतना भी तो अंतर नहीं रहेगा सत्तर अस्सी नंबर का। तो आप लोग इंतजार करें, अभी जो है कोई बोर्ड की तरफ से नोटिस नहीं आई है, जैसे नोटिस आती है आपको हम बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। आप सभी लोग पैनिक नहीं हो, हम आपके साथ हैं। और।